अमरोहा के प्रभारी मंत्री विजय कश्यप भाजपा के जिला कार्यालय पर जिला कार्यकारी की बैठक में हिस्सा लेने पहुंचे, जिसमें कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सरकार के कराए गए विकास कार्यों का बखान किया और जनता तक सरकार के विकास कार्यों को जनता तक बताने की बात कही। प्रभारी मंत्री विजय कश्यप ने बेतुका बयान दिया। आवारा पशुओं के द्वारा होने वाले नुकसान पर बोलते हुए कहा कि जब से खेतों में आवारा पशु नुकसान कर रहे हैं तब से किसानों की पैदावार बढ़ी है। और ओम प्रकाश राजभर के दिए गए बयान पर कहा कि इस तरह बयान दे रहे हैं उनकी मानसिकता समझी जा सकती है। कोरोना के लिए सरकार ने इंतजाम किए हैं, उस विषय पर बोलना उनकी मानसिकता को समझा जा सकता है। उन्हें इसकी समझ नहीं है। इस बीमारी से बचने के लिए अपना बचाव करें, अपनी सफाई का ध्यान रखें, भीड़ भाड़ इलाकों में ना जाएं। पत्रकारों ने जब सवाल किया कि आप भीड़ में मीटिंग कर रहे हैं तो मंत्री ने छोटी बैठक कहकर पल्ला झाड़ दिया। अमरोहा से संवाददाता मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।
वो क्या क्या कहते हैं, अधिकारी अपना प्रमोशन के लिए लगा रहे हैं।
ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो ऐसा ऐसा कैसे हो सकता है, ये कोई बात है ही नहीं।
जी।
वो तो जो भी उन पर आरोप हैं उसी पर मुकदमे चल रहे हैं, ऐसा कोई केस नहीं है जो झूठा हो।
अच्छा मंत्री जी, अखिलेश यादव का बयान आया कि अगले 2022 में 350 351 सीटें लाएंगे।
वो सब कहते हैं ना हमारी पार्टी जीत का, वो ये तो कोई भी कहेगा। धन्यवाद। चाक चौबंद हैं, उसमें कहीं कोई समस्या नहीं। और एहतियाती तौर पे महामारी को बढ़ने ना दें। कुछ समय
महामारी घोषित हो गई है और आपकी इसी महामारी के चलते आप यहाँ मीटिंग कर रहे हैं, भीड़ भाड़ है।
ये बड़ी मीटिंग करने का मना है भाई, ये तो 50 लोगों की मीटिंग है, तो बड़ी मीटिंग करने के लिए मना है।
अच्छा,
और चूँकि पहले से तय थी तो सामान्य रूप से भीड़ भाड़ से बचने का सबका सब कैंसिल कर दिए गए।
होली मिलन समारोह कैंसिल कर दिया गया, उसके बाद मंत्री जी ने तो आपने
नहीं, आज ये छोटी बैठक थी, छोटी बैठक थी, बड़ी संख्या में थी।
जी। अच्छा, मतलब
के लिए जहाँ पर हॉस्पिटल आदि में हम जाएंगे तो वहाँ के लिए निर्देश हैं, वहाँ बिना मास्क के ना जाएं।
जी,
अच्छा, भीड़ भाड़ की जगह पर मास्क नहीं लगाएंगे?
नहीं, भीड़ भाड़ में भी लगाना ही चाहिए, वो एहतियात तौर पे वो करना चाहिए।
एक बयान अभी एक बयान आपने दिया है, ये जितने मवेशी हैं ये टहल रहे हैं और खेती बढ़ी है इनसे, उनके नुकसान करने से किसान की खेती।
ये बात आप किसी भी किसान से पूछ लो।
हाँ
अब जब से ये गाँव आवारा पशु आए हैं वो फसल बढ़ी है, ये लोग कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, लोग कह रहे हैं इस बात को
जी, नहीं आपने मंच के द्वारा बताया कैसे बढ़ी है, किस तरीके से बढ़ना बता रहे हो
जी। देखो, इसके पीछे किसानों ने जो प्रयास किया वो भी है, और ये भगवान की कृपा भी है, फसल ज़्यादा हो रही है।
जी?
जी बताइए, जो आपके पहले अमरोहा के प्रभारी मंत्री थे, उन्होंने जो है ये कहा है, ओम प्रकाश राजभर जी ने निशाना साधा है।
ओम प्रकाश राजभर।
उन्होंने कहा है कि जो है हम जितना कोरोना वायरस से नहीं डरते उतना जो है हम बीजेपी से डरते हैं। इस पर क्या कहेंगे आप?
ओम प्रकाश राजभर जी इस तरह का बयान दे रहे हैं, मैं समझता हूँ उनकी मानसिकता समझी जा सकती है। कोरोना एक महामारी है जो सभी देशों ने महामारी घोषित कर दी है और एक गंभीर संकट इस समय पूरी दुनिया में खड़ा हुआ है। सभी देश उसके लिए बहुत चिंतित हैं। हमारी केंद्र सरकार, प्रदेश सरकार भी उसके लिए बहुत सारी व्यवस्थाएं कर रही है। हमारे देश में भी कुछ मरीज उसके पॉजिटिव पाए गए हैं। वो बीमारी चूँकि छूत की बीमारी है कोरोना, वो देश में प्रदेश में ज़्यादा ना फैले उसके लिए व्यापक प्रबंध सरकार ने किए हैं।
किस तरह से
हर ज़िले में आइसोलेशन सेंटर खोले गए हैं। उन मरीजों को जहां लगता है इनमें कोई संभावना कोरोना की हो सकती है, उनका अलग से ट्रीटमेंट किया जा रहा है। और उस विषय पर ओम प्रकाश राजभर जी का ये बोलना कि कोरोना से ज़्यादा हमें भाजपा डर लगता है, तो उनकी मानसिकता को समझा जा सकता है।
अच्छा, वो ये भी कह रहा है कि जो है भाजपा जो है वो इस मामले में कोरोना वायरस का नाम लेकर के सारे मुद्दों से भटकाना चाहती है।
मैं यही बात तो कही है, उन्हें इतनी भी सोच नहीं है, इतनी भी समझ नहीं है। एक बड़ा संकट इस समय दुनिया के सामने है और उसके विषय में वो बोलते हैं और भारतीय जनता पार्टी अब ये सारी दुनिया में संकट खड़ा हुआ है।
कैसे बचा जाए,
इसके लिए मुख्यतः हम यदि अपना बचाव करें तो इस बीमारी से बचा सकता है।
किस तरीके से बचाव करेंगे?
उसका तरीका यही है, कहीं लगता है कोई ऐसा बीमार है जिसे लक्षण इसके खांसी के, जुकाम बुखार के हैं, तो अपना टेस्ट करावे और अपना सफाई का विशेष ध्यान रखें। खांसते हुए रुमाल मुंह पर रखे या अपनी कोहनी पर ऐसे खांसे और वो जो सैनिटाइज़र है उससे हाथ धोवें ठीक प्रकार से, स्वच्छ रखें, अपने आसपास को साफ रखें, तो इससे बचा जा सकता है।
बीजेपी कह रही।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.